बच्चों, क्या आप जानते हैं हम किसी भी पुरानी या बेकार चीज को नया रूप देकर उसकी काया पलट कर सकते हैं। हर चीज का अपना महत्व होता है, कोई भी चीज बेकार नहीं होती। किसी चीज को बेकार समझकर फेंकने की बजाय उसे किसी अन्य रूप में ढालकर प्रयोग करने की कोशिश करनी चाहिए। चलिए देखते हैं कि एक कुम्हार के मित्र ने किस तरह एक टेढ़ी हांडी का रूप बदलकर उसे उपयोगी बनाया। पाठ छह, महारानी हांडी। एक गांव में राधे नाम का एक कुम्हार रहता था। वह मिट्टी के बर्तन बनाता था। एक बार उसने हांडियां बनाई। उनमें एक हांडी टेढ़ी बन गई। उसे किसी ने नहीं खरीदा। दुकान में रखे सारे बर्तन टेढ़ी हांडी का मजाक उड़ाते थे। टेढ़ी हांडी बहुत उदास रहती थी। उदास यानी दुखी। एक दिन राधे ने सोचा, ये बिक तो नहीं रही है, चलो इसे फेंक देता हूँ। वह हांडी लेकर निकला। रास्ते में उसका मित्र सोहन मिल गया। उसने पूछा, मित्र, हांडी लेकर कहाँ जा रहे हो? राधे ने कहा, मित्र, मैं इसे फेंकने जा रहा हूँ क्योंकि ये टेढ़ी है, इसे कोई नहीं खरीदता। सोहन ने समझाया, दोस्त, कोई भी चीज खराब नहीं होती है, लाओ इसे मुझे दे दो, मैं इसे बहुत सुंदर बना दूंगा। सोहन हांडी लेकर घर आ गया। वह बहुत अच्छी चित्रकारी करना जानता था। चित्रकारी कर यानी पेंटिंग। उसने उस टेढ़ी हांडी को रंगों से सजा दिया। उस पर सुंदर सुंदर फूलों के चित्र बना दिए। फिर उस पर लिख दिया महारानी हांडी। देखो, ये दिख रहा है ना, फूल बने हैं, महारानी हांडी नाम भी दे दिया। राधे को भी टेढ़ी हांडी बहुत सुंदर लगी। वह उसे लेकर दुकान पर पहुंचा। उसने हांडी को मिट्टी के बर्तनों के बीच में रख दिया। ये दिख रहा है आपको, यहाँ पर महारानी हांडी रख दी है राधे ने।
महारानी हांडी का ये रूप देखकर बाकी बर्तन हैरान रह गए। महारानी हांडी की सुंदरता की बात वहाँ के राजा तक पहुँची। राजा ने उस हांडी को खरीद लिया। राधे ने उन रुपयों में से आधे रुपए सोहन को दे दिए। ये सोहन का ही कमाल था। कमाल यानी बहुत अच्छा काम। ये सोहन का ही कमाल था कि टेढ़ी हांडी महारानी हांडी बन गई। राजा ने महारानी हांडी को दूसरी कीमती वस्तुओं के साथ अपने महल में रखवा दिया। सही कहा गया है बच्चों, दुनिया में कोई भी चीज़ बेकार नहीं होती, सभी का अपना अपना महत्व होता है। तो बच्चों, हमने इस पाठ से क्या सीखा? हमने यह सीखा कि हम किसी भी पुरानी वस्तु का उपयोग दोबारा कर सकते हैं। हम किसी भी वस्तु की काया पलट कर सकते हैं। छोटी सी छोटी चीज़ का महत्व होता है। पुराना या बेकार सामान को फिर से उपयोग में लाया जा सकता है। हुई ना ये वही वाली बात, बेकार से आकार।